करतिक कोचिंग में आपका अधिश्वा अधियों मित्रों तिजिटी और्ट के प्रक्टी सेट फौर को कर चुगे आज हम बात करेंगे प्रक्टी सेट फाइब की विसेट में जो कि दिख गवी अगर हमारे चेनल पर नए है तो आप चैनल को सस्क्राइब और बेल आइकन जरूर दवाईए वे जिससे आगामे वीडियों का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मेंग से तो आई हम बात करते हैं प्रश्म सब क्या एक ही बार में रंगों से चित्र पूर करना कहलाता है तो क्या कहा जाता है इसको कहा जाता है आला प्राइम क्या कहा बात करते हैं question number दोग ग्वास रंगों के प्रकृती होती है ग्वास रंगों के प्रकृती होती है तो अपार दर्सी होती है अफसन भी सही है तो आप जानते हैं टेंपरा है वाटर कलर भी है वहाँ से पेश्टल नहीं है किसी चित्र के पास रेखा से छाया प्रकास प्रभा उत्पन किया जाता है तो किया जाता है इसको कहा जाता है हैन्चिंग क्या है। पीर हम बात करते हैं Question 6 की चित्र में गोद i mis rebel ओpek रंग का प्रयोक दर्साता है तो किसमें दर्सा आ जाता है मित्रों 月 में तो यह ग्वास में है अपसा नंबर सी इसका सही है फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की क्या करें मित्रों चेरा स्क्यूरों तकनीक ही से चित्र मनाया तो यह कौन माया मित्रों यह माइकल बिंची ने तो मित्रों माया केल बिंची के विशह में पहले ही वीडियो में बात की थे लेकिन लेकिन कर लेते हैं थोड़ी बहुत माया एंजलो बिंची के विशह में बिंची जो की बहुत ही महत्वपूर्ण हुआ कि आप लोगों को पाश्यात्य कला के विषय में जो ही है उनके विशह में बास करें हैं से उन्हेहां चेट्र को उन्हें इनका जो छी तरक जाता है क्या जाता है मित्तरो संत्त कलाकार कहा जाता है कि संत्त कलाकार कीशे कहा जाता है मित्तरो तो फ्रा एंजेलिको इनका जो चित्रण है क्या है कुमारी का विशेक भविश्यमारी अन्तिम्न्याय देवदोत संगीत मिस्त्र का पलायन और कौनसा है ये खाए अवर इनका दूत संदेश कि इन्हों ने पारो एंजित्र करते हैं कि इनका जन्म करता है इनका जन्म कर होता है पूचा जाता है इनके गुरु कौन थे इनको गुरु थे विरीक च्यों दोना त्ले कौन थे बेह रेच्श जियो अच्छ पर फिर सबसे बड़ी बात कूछा जाता है कौन सा ऐसा कलाकार था जो शरीर-धास्त अंत्रिक्ष विद्या और शरीर नेरक्त प्रिभ्रमा की इनकी सबसे महतपूर चित्र है फिन हम बात करते हैं इनके और चित्र बनाया था टीक इक किसमे बना तैलमाद्ध्यम पद्धति में छाया प्रकास द्रिष्टब्य है फिल क्या होता है इनकी एक और महत्तपूर है रात का अंतिम भोज दा लास्ट सपर क्या दा लास्ट सपर मनलब रात का अंतिम भोजन कब बनाया था यह 1497 में इनके महत्तपूर चित्रों के हम बात कर लेते हैं वर्जीन एंड चाइल्ड क्या वर्जीन एंड चाइल्ड मैडोना एंड विद द शेंटें विद ए असमीनन ईशा की बन दना और दा वर्जीन आप द राक्स क्वेस्ट नमंबर 8 फ्रेसको स स्को भूनो तकनीक होती है किस पे बनाया था है मेरल पिस पे में तो मेरल पर हमने पता दिया था प्रेसको भूनो मलब सुस्क प्रेसको सेसको मरलब सुस्क बुनों मरलब गीली तगनीक होती आए हम बात करते हैं नेस्ट कोईश्टिन चित्र में छोटे-छोटे बिंदूओं को आपस सपास सयोजित करके लाइट डार का प्रभाव उत्पन करना कहलाता है तो क्या कहलाता है मित्रो स्टीपलिंग प्रिंग के शाध मिलाकर के साथ मिलाकर चित्र करना कहलाता है तो क्या कहलाता है मित्रों इन को स्टिक विखने की लेवन की देखिक डॉट डॉटका आविश्कार अईक बंद्धूं नकिया कल के अबन आपको बता राएक बंदियों ने ताहिल रुपाद्यन अ का खिलार किया था ख्यों सब्सक्राइब टोऊश्यearर log करें में प्यास्ट हो उता है रीच्ट sollte अंडा दोह उता है पिर साथ कि अबना भेट सब्सक्राइब में किसे मित्रों तर्व हों एक्रेल्लेक रंग में अप्सक्राइबर 1 बहुत एक लेर में कार एक लेर में किया जाता है तो यह पोश्टर रंग में किया जाता है एक लेयर में पोश्टर रंग में कारे किया जाता है फिर हम बात करते हैं इसका सही उत्तर क्या हुआ मित्रों क्या होए मित्रों आप्सन नमबर दी तीनों में फिर हम बात करते हैं क्या घरा मित्रों के लिए सरवत्तम भूमी है चैल, चित्रण के लिए उसरोंतर भूमी होती है मित्रो यह होती है कैनवांस, किस पर आपसरं नमबर सी कैनवांस पर सबसे रोती एक रसे रहते हैं, पर आपसर नमबर सी Mensch का टेल, renowned ऑगर यह तैल, तैल, चित्रण का माध्यम कौन सा तेल होता है। हम बात करते हैं, question number 90, तैल चित्रण बिधी से चित्र बनाने में विख्यात भारती चित्रकार कौन थे, तो हमने कल ही आपको बताया था, ये कौन थे, राजा रभी बर्मा, कौन थे, रभी बर्मा, जो कि इनके माद, इनके विशेम हमने पूरी जानकारी कल आपको दे दिया इनको क्या कहा जाता है, इनको कितने सिस्य थे, इनकी प्रमुक्चित्र कौन थे, कल हमने सारी जानकारी आपको राजा रभी बर्मा के विशेम में दे दिये था, अगर आप इनके प्रमुक्चित्रों की बात करेंगे, तो इनका सकुंतला का बियोग, कौन सा, सकुंतला का बियोग सकुन्तला का बियोग सकुन्तला का बियोग गंगा सांतनु फिर सीता हराण पूछा जातने वाला है सब प्रस्न है सीता हराण फिर कौन सा रामद्वारा समुद्र का मान भंग फिर उदयपूर का किला फिर वामन अवतार हंस और महिला हंस दूत ये इनकी प्रमुख चित्र है फिर हम बात करते हैं question number 20 कि अगर आए जल रंगो है तो कौन सी तूली क्या उत्तम होती है तो कौन सी उत्तम होती में थो कि सेवल है कौन सी में थो आपसा नमबर भी सेवल सेवल है फिर हम बात करते है question number 21 की 21 के मित्रों बीभी ने पर्तों में कार्य हो सकता है तो किस में हो सकता है मित्रों जलरंग में हाँ सही है हो सकता है नहीं हो सकता है ठीक कांच से फ्रेम का 21 की हम बात करें ना क्वेश्चन नमबर 21 बीभी ने पर्तों में कार्य हो सकता है इसमें किस में हो सकता है मित्रों टैलरंग में हो सकता है एक्रेलिक में हो सकता है टेमपराग माध्यम में हो सकता है इसका सही एंस्वर क्या है मित्रों इसका सही एंस्वर है option number D option number D उपरियोक्त तीनो फिनम बात करते हैं next question कहां चैसे frame कराकर रखा जाता है कहां पर रखा जाता है मित्रों AB में फिनम बात करते question number 23 wax awareness लगाया जाता है wax awareness लगाया जाता है किस में लगाया जाता है column ने बताया था आपको फ्रेश्को सिस्कौ तकनीकी में लगाया जाता है फिर हम बात करते हैं क्वेस्चिन नंबर ''Talk थ्वाइटेश तकनिक उपवयूग की जाती है इसमे आपस़न नमबर दिए रख में ते हमारत करते हैं बात करते हैं तर्पीण के तेल का उपवयूग किया जाता है कि अब आपसान नमबर भी इसका सही है किसको तूलिक्या को दोने में इसका प्रयोग किया जाता है फिन हम बात करते हैं question number 26 की सरवपर्थम pencil की अस्थापना हुई थी कब हुई थी 1716 में कभी थी 1716 में सरवपर्थां कमपनी पेंसिल के स्थाफना हुए थी फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 ट्राइवल आर्ट संबंधित है आप सीधे सीजे जहां ट्राई आये वहां सीधे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 बातिक कला का जन्म हुआ था तो बातिक कला कहा जन्म हुआ था अप संबंधित इंडोनेसिया में बिन हम बात करते हैं question number 30 तैल रंग में da-a-da-a-t की तरफ से छित्रण किया जाता है तो किसमे पिया जाता है जानते हैं talking number 16 इस से छाय प्रकास के मिला रहता है कि 100 कुज थी चित्रन करने की विद्र कालाती है चित्रन करने की भिधि क्या खाला ति मिस्तों इसको का जाता है आपसे नुमर भी तक नहींई की पर हम बात करते हैं क्वेशन नंबर 34 का की दातो के रंग latch कब बनाए गए थे धातूब के रंग कब बनाय गए थे हैं तो आपसर नंबर C, 18 इस अतादी में धातूब के रंग बनाय गए थे तिन हम बात करते हैं Question 35 की 35 के कारहा है मैस्टरो Pencil कितने Degrey पर दिखाई देती है कितने Degrey पर दिखाई देती है मैस्टरो Officer N Fran 25 पिन हम बात करते हैं question number 36 की hard pencil होती है hard pencil काउन सी होती है तो option number 3H काउन सा option number 3H C फिन हम बात करते हैं question number 37 की बार्टिक कला का जन्म अस्थान अभी अभी question repeat हो गया है तो आईए हम बात करते हैं पिन हम बात करते question number 36 की 38 की किसी चित्र तल पर रंग लगा कर दूसरे तल पर छापने को कहते हैं इसको क्या कहते हैं इसे graphics करते हैं option number D क्या करते हैं graphics फिर वम बात करते हैm question number 39 की Tang selective फ्लेट किस कला की तकनीक की मानि जाती है तो यह किस कला की तकनीक मानि जाते मित्रो, अभी यस्ट न हम ने आपको बताया यह भी graphics हिए option number C graphics फिर अम बात करते हैं question number 48 एंचिंग का प्रयोग किया जाता है अभी अभी अमने ज़स्ट बताया आपको ग्राफिक में इसमें मित्रों ग्राफिक में थे बात करते हैं question number 42, इंचिंग में पराथमिक अंकन को कहते हैं तो into glyo, आपसन number Michever in डरन ने किया था अफसान नंबर सी फिर आम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर भारत में लियो ग्राफी प्रेस के अस्तापना अठापना इसितुमी में नंबर पिन्हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की भारत में राजा रभी बर्मा ने प्रेश की अस्थापना पी, किस प्रेश की अस्थापना करें मित्वो लीट्व ग्राफ प्रेश की अस्थापना करते हैं, आपसा नंबर ए, लीट्व ग्राफ प्रेश की अस्थापना करते हैं आप संबर एक कप करते हैं, ठीक, फिन हम बात करते हैं, एंचिंग में छपाई के वक्त कागज कैसा होना चाहिए, तो कैसा होना चाहिए, मित्रो किंचित नम, क्या होना चाहिए, किंचित नम, आपसा नम्बर C, फिर हम बात करते हैं, भारत में सेरे ग्राफी का प्रियोक । किया था, तो ये किस ने किया था मित्रो कल बताया था हमने केजी सुब्रम बढ़े मापसम नमबर B सही है फिर हम बात करते हैं क्वेस्चन नमबर 49 की एक क्वांटिटी का परियोग सरोपथम किस ने दिया था तो ये किस ने किया था फ्रांसिस को गोया ने किया था किस ने किया था फ्रांसिस को गोया ने दिया था फिन हम बात करते हैं question number 50 50 क्या कर रहा है मित्रो यह सुमेलन करना है सुमेलित करने का तरीके कलम नहीं आपको बता ही दिया था कैसे सुमेलित करना जिसे afton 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 a सेरोग्राफी का प्रचलन 1930 में हुआ था तो यह कहां हुआ था मित्रों अप्सन नमबर सी अमेरिक्या में फिन बात करते हैं 52 की लीटोग्राफी के लिए किस पत्तर का प्रयोग किया जाता है तो किस पत्तर का प्रयोग किया था मित्रों अप्सन नमबर छूना पत्तर का प्र इसका आपसम नमबर भी नाइलोन फिन हम बात करते हैं को 54 की आपसे प्रिंटिंग का अविश्कार हुआ था कब हुआ था यह हुआ था 1906 में प्रिंह सब नमबर भी सही है पिन हम बात करते हैं मित्रों वीक्वेस्चन नमबर 55 की फिप्टी फाइब क्या है मित्रों गहरे तल की छपाई को कहते हैं क्या कहते है मित्रों एंटे लियों फिर बात करते हैं आपसन नमबर एस है उसका फिर बात करते हैं 56 की अंग्रेजी सब्द फोटोग्राफी का हिंदी रुपांतरन क्या है तो इसका अहिंदी रुपांतर होता आपसन नमबरे 6 आंकन फिन हम बात करतें क्वेश्चन नमबर 57 की लियोनाड़ो बिंची किस कैमरे पर सोध कर उसका विकास तिया तो हमने आपको बताया था लियोनाड़ो बिंची की विश्चे में सारी जानकारी आपको दे दी थी किस कैमरे के खोज के थी अब इसक्यूरा कैमरे आपसन नमबर सी सही है फिन हम बात करतें क्वेश्चन नमबर 58 की किसके द्वारा प्रतम बार व्यवसाहिक रंगीन फिल्म का निर्माड किया गया था तो किसके द्वारा किया गया था मित्रों इसका सही है लुमीर बंधू के द्वारा किया गया था फिन हम बात करते हैं 59 की SLR कैमरे का पूरा नाम क्या है एसे लार कैमरे का पूरा नाम क्या है मित्रों इसका सिंगिल लेंस रिफलेक्टर आपसन नमबर यह सही है ठीक फिर बात करते हैं question number 60 फोटो बनाने के लिए किस पेपर का प्रियोग होता है तो किस प्रियोग होता है मित्रों इसका सही आपसन है Bromite paper इसका Bromite paper बात करते है question number 61 भारत में पहला photo studio कहा खोला गया तो अभी अभी आपको अब बताया कि भारत में पहला photo studio कहां खोला गया था तो कत्ता में आपसना number प्रियोग होता है किसका होता है इसका होता है इसका सही एंसर क्या है इसका सही एंसर आपसन नमबर क्या है मित्रो इसका सही एंसर कि एसलर में होता है को डक में होता है इसका सही एंसर आपसन नमबर डी आपसन नमबर डी सभी में होता है फिन हम बात करते हैं नेक्स्ट क्या है मित्रो हमारा कैमरे में लाइट को कम ज्यादा करने के लिए होता है कैमरे के लाइट को कम ज्याद करने के लिए होता है तो इसकान अपररचर क्या हो जाएगया फर्चर आप या इन कि обात करतें क्वेिश्चन नमबर 65 कि किस काइमरे में रील का प्रियोग नहीं होता है तो बाक्ष लकाइमरे में नहीं होता है तो फिल्ड Looking नमबर 66 की 66 के पनूर्मा क्या है पनूर्मा क्या है मित्रू यह फोटोग्राफी की तक्नीक ही आफसन नमबर सी फिर हम बात करते हैं question नमबर 67 की 67 की मित्रू निगेटिव से प्रिंट बनाने का कारे किस यंत्र द्वारा होता है करते हैं तो किस यंत्र द्वारा करते हैं तो हो जाएगा M लार्जर क्या हो जाएगा N लार्जर आफसन नमबर C फिर हम बात करते हैं 68 की बंगाल फोटोग्राफि सोसाइटी के संरच्छक कौन थे ती कौन थे मित्रो इसका सही एंसर है आफसन नमबर D सवाई राम सिंग जो की पिछली वीडियो में भी ये question नमने आपको कराया था फिर हम बात करते है question number 69 की क्या करा है मित्रो सिकंद्रावाद में अपना बेवसाई फोटो इस्टूरियो किसने बनवाया था तो यह किसने बनवाया था मित्रो इसका राइट एंसर है लाल दीन दया लापसन नमबर A फिर हम बात करेंगे question number 70 विग्यापन का माध्यम होता है विग्यापन का माध्यम क्या होता मित्रो टीवी होता टीवी माध्यम से विग्यापन किया जाता है और मैग जीन के माध्यम से भी किया जाता है तो इसका सही एंसर है option number D उपरियोक्त सभी के द्वारा फिर हम बात करते हैं next question की 71 की 71 क्या मित्रो भारत में पहली विग्याप एजनसी की अस्तापन 1907 में कहां हुई थी तो हमने सब को बताया था कि मुंबई में हुई थी रिपीटेट क्वेश्चन है मित्रों 71 का आफसन नंबर C फिन हम बात करते हैं 72 कि लोगो होता है लोगो क्या होता है मित्रों आप सभी जानते हैं प्रतीक चिन होता है किसी भी उस किसनों नंबर 1727 में डेली करेंट पहला दयनिक समाचार प्रत्रवाला किस देश में प्रकासित हुए तो ये कहां प्रकासित हुए तो ये इंगलायन्ड में में आपसन-नंबर C प्रकासित होता है फिन हम बात करते हैं कुर्शन नंबर 74 कि 74 कि अस्थापन प्रत्रों प्रकासित किया था किसमें हुआ था तो आपसा नंबर भी दायनिक में किसमें मित्रू दायनिक में हुआ था फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 77 की क्या कहता है मित्रू हिंदी का पहला समाचार पत्र माना जाता है तो हिंदी का उदंट मारलंट माना जाता है फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 78 की विग्यापन कलब की अस्थापना हुई थी तो विग्यापन कलब की अस् बिग्यापन का महत्वपूर्ण पत्तव जो उपभोक्ता को सबसे पहले प्रभावित यह माकर्शित करता है तो क्या करता है मित्रो अपसन नमबर ए मुख्य सिर्सव किनम बात करते हैं बिग्यापन में उपभोक्ता को अकर्शित करने का सबसे महत्वपूर्ण तत्तो माना जाता है तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण क्या माना जाता है पिनम बात करते हैं क्योष्क क्या है तो क्योष्क क्या है मित्रो अपसन नमबर ए मुख्यापन का माध्यम है पिनम बात करते है question number 82 how to home विज्ञापन कहते हैं इसको कहा जाता है मित्रो वहा है विज्ञापन को कहा जाता है फिन हम बात करते है question number 83 की भारत में रेडियों पर विज्ञापन प्रसारित होना प्रारंब हुआ तो यह कब हुआ मित्रो आपसर नमबर भी 1967 में व बात करते हैं 54 की भारती चित्रकला प्रधान है तो आपसर नमबरे रेखा प्रधान से कि नूंट चित्रकला के प्रधान इसको आप सभी जानते हैं इसका रेव इसमें रेखा प्रधान होता है भारतिक कला प्रधान है तो वरण का फिर नम बात करते हैं प्राग एतिहासिक काल के चित्रों किस सहली का अधिक प्रियोग हुआ है तो इसमें आप सभी जानते हैं मित्रों इसमें छेपांकन सहली का प्रियोग हुआ है फिन हम बात करते हैं क्वेस्चन नमबर एटी एट की एटी एट के अगर प्रागयतिहासिक चित्रों में किस रंग का प्रियोग किया गया है किस रंग का प्रियोग किया गया है किस रंग का प्रियोग किया गया है इसमें खानी जरंगों का प्रियोग किया गया है प्रागयतिहासिक चित्रकला में तो फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन के नेक्स्ट क्वेस्टन हमारा क्या में प्रागयतिहासी कालिम चित्रों में किसके बने तूलिक्या का प्रियोग किया गया है तो रेशेदार लकड़ी बास और नरकूल का आफसन नंबर भी सही है इसका पर हम बात करते हैं सही मिलान के लिए बात होती है मित्रों सही मिलान की बात कि देफें हैं और कि से मिलान की बात कि खुर्श्चन नमबर नाइनटी ये से क्या कर रहाए कोहवर कोवर सभी लोग जानते हैं मिट्थो खोहबर क क्या नम्बर फट हैं है आप का मिर्जापुर है कोहबर क है कहां पहर और यह थे लिए किक प्रापह जारखंड में है करने अधमगर्द होसंगा में है चकृतंगर फ्रहाई सब्र म mulheres करिए जिसमें दो एक जैसे मलेजिए अभी आपने मिलाया अगर DNA होता लिए दो आप podstawY तो आप सभी जानते हैं, गेरू या लाल रंग का परीयोग हुआ है। तो देखें, गेरू ये महिरihi तो पर पहते हैं हिसफे हैं के बना जाते थी? काले काले रंग और किस्ते बना जाते थे यह कोय लाकर闅ंग किस से इसको किस से बना जाता था कोईला हुआ काजल से ठीक फिर एक और रंगों का प्रियोग होता था सफेद सफेद रंग का प्रियोग होता था मित्रों इसमें सफेद रंगों का प्रियोग होता था तो यह किस से बनाया जाता था सफेद रंग मित्रों यह खड़िया रंगों से बने होते थे थे इनकों अकृतियों के हम बात करते हैं अकृतियों का जो निर्मार होता था प्रागेति ह क्लासिकल मित्रों सीधी होती थी क्या होता था मित्रों सीधा कि सीधा होता था कि सीधा वक्र कि और आयताकार कि आयताकार जामती रूप कारों का प्रयोग है इसमें जामती रूप कारों का प्रयोग होता है तो एक बात यह जाने जिप्रागाइती हासी चित्रन होती थी कहां पे होती थी दिवारों पे होती थी गुफाओं पे होती थी और फरस दिवारों पे होती थी गुफाओं के फरसों पर छतों पर याद रखियेगा ये मेन है आप इसको याद रखियेगा किस पे छतों पर झाल झाल